जै मतदी भक्तो नव रात्री के छेटवे दिन मा कात्यने के सुरूप की पूजा उपासना की जाती है। इस सुरूप की पूजा करने से विवा में आ रही रुकावट दूर हो जाती है। इनका रूप सुरूणे के समान चमकीला है, मा की चार भुजाएं हैं, इनके बाएं हात में कमल और तलवार है। और दाइने हातों में स्वास्तिक व आशिरवात की मुद्रा अंकित है। भगवान श्री कृष्ण को पाने के लिए भी व्रज की गोपियों ने इसी देवी की पूजा कलंदी नदी के टट पर की थी। ये प्रज मंडल की अधिश्टात्री देवी के रूप में प्रतिष्ट है। इसी दिन साधक का मन आग्या चकर में इस्तित होता है। योग साधना में इस आग्या चकर का महत्यपून स्थान है। इस चक्र में इस्थित मन वाला सादक मा कात्यने के चल्णों में अपना सर्वस्व निविदेत कर देता है परीपून्य आद्ब समर्पन करने वाला भक्त मा के सहेजी दर्सन प्राप्त कर लेता है देवी मा के भक्तो अब मैं आपको बताऊंगा कि मा कात्यानी किस महारिशी की पुत्री कहलाई भक्तो कत्य नमक नाम के एक प्रसिद्ध महारिशी थे उनके पुत्र रिशी कात्ती हुए इन्ही के कात्ती के गोत्र में विश्व प्रशिद महारिशी कात्तियान का जन्म हुआ इन्होंने भगवती परंबा की उपासना करते हुए बहुत वर्षों तक कड़ी कठीन तपस्या की उनकी इक्षा थी कि मा भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्मले और मा ने उनकी प्राथना स्युगार की ब्रह्मा विश्णु महेस ने दानों महेसा सुर्का अंत करने के लिए जिस देवी को प्रकट किया था उसी देवी की महा रिशी कात्या ने सर्वर प्रथम पूजा की थी और यही देवी इनकी पुत्री मा कात्यानी कहलाई भक्तो आपको जानकरी देदे की भगवान श्री कृष्णी की नगरी गुरंदावन में देवी के 51 सक्ती पीटों में से एक मा कात्तैनी का पीट इस्थित है। ये मंदिर प्राचीन सक्ती पीटों में आता है। कहते हैं यहां मा सती के केश गिरे थे जिसका प्रमान सास्त्र में मिलता है। नव रात्री के दिनों में देश विदेश से लाखो भक्त माता के दर्शन करने यहां आते हैं। कहा जाता है कि माता राधा रानी ने स्री कृष्णों को पाने के लिए इसी सक्ती पीट की पूजा उपासना की थी। भक्तों नव रात्री के छटवे दिन मा कात्तैनी की यह कथा यहां समापत हुई। बोलो कात्तैनी माता की जय।